Hey guys, this is RAVI SWAROOP, welcome back in my channel. तो आज बच्चा मैं अपने crash course का शुरुआत कर रहा हूं और जो फर्स्ट वीडियो आया है बच्चा वो बायोलॉजी से आया है। बायोलॉजी का लाइफ प्रोसेस जो आज दिवाली के दिन हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। और बच्चा आप लोगों से मुझे बहुत सारा प्यार चाहिए, तो जो भी नए बच्चे मेरे साथ जुड़े हुए हैं उन्हें मैं इन्फॉर्म कर दूं कि बच्चा मैंने जो crash course आप लोगों के लिए लॉन्च करा था वो 75 डेज को देखते हुए किया था, क्योंकि अभी आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में सिर्फ और सिर्फ 75 डेज है। तो अभी तक भी आप लोगों ने स्टार्ट नहीं करा है तो कोई देर नहीं हुई है, आपको मेरे साथ जुड़े रहना है 75 डेज तक। और यहाँ पर मैं आपको पूरा का पूरा सिलेबस स्टार्ट से लेकर लास्ट तक खत्म करवाऊंगा और वन शॉट भी करवाऊंगा। तो आज बच्चा जैसे देख, आज जैसे आप लोग दिखाई दे रहा होगा आप लोगों की लाइफ प्रोसेस हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं। That is a chapter from biology. Biology का पहला चैप्टर है बच्चा जो हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं आज। तो आपको इस लेक्चर में क्या-क्या मिलने वाला है बच्चा, तो वो मैं आपको एक ओवरव्यू दे देता हूं कि आपको यहाँ पर मेरे साथ जुड़े रहने पे वीडियो लेक्चर्स मिलने वाला है फ्री ऑफ कॉस्ट, पूरा का पूरा वीडियो लेक्चर्स, जहाँ पे आप लोग मुझसे डाउट पूछ सकते हैं लाइव। देन आपको important questions examination board point of view से जो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाले हैं, जस्ट लाइक पी वाई क्यू, वो आपको मैं हर टॉपिक वाइज बताते जाऊंगा, ठीक है, हर चैप्टर में। और आपको पीडीएफ भी सेंड कर दूंगा ग्रुप में। टिप एंड ट्रिक्स बताऊंगा कि कैसे कौन सा सेक्शन पहले करना है, सेक्शन ए पहले करना है, सेक्शन बी, सेक्शन सी, या कितने मार्क्स का सवाल पे कितने पेज लिखना पड़ेगा या कितने लाइन लिखने पड़ेंगे। देन आपको नोट्स मिलेगा, सबसे इंपॉर्टेंट नोट्स होता है बच्चा। कोई भी बच्चा जो अभी तक नोट्स नहीं बनाया है, बहुत सारे बच्चे भारत देश के हो सकते हैं जिसने अभी तक नोट्स नहीं बनाया हो, तो उसको नोट्स मैं प्रोवाइड कर दूंगा। आपको इंडिया का बेस्ट नोट्स देने की गारंटी मेरी है, जहां पे आपको हर एनसीईआरटी का टॉपिक कवर होगा, उससे बाहर आपके एग्जामिनेशन में नहीं आएगा। तो बच्चा आपको करना क्या है, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है और मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, आपको वो टेलीग्राम चैनल पे जाके ज्वाइन हो जाना है बच्चा। और वहाँ पे आपको सारे पीडीएफ मिलेंगे नोट्स के, पीवाईक्यू के, आपको डीपीपी भी प्रोवाइड होगा और ये सब आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड होगा। बस बदले में आपसे मैं एक चीज़ मांग रहा हूँ कि जितना हो सके अपने दोस्तों में शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बच्चा, क्योंकि ये जो है वो आपके लिए मैं मेहनत कर रहा हूँ और इसके बदले मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस आपका प्यार चाहिए। और आप लोग जितना ज़्यादा बच्चे हो सके उनमें ये डिस्ट्रीब्यूट करिए ताकि फ्री ऑफ कॉस्ट वो लोग इंडिया का बेस्ट एडुकेशन ले पाए। और आपको बस चैनल को जाके सब्सक्राइब करना है बच्चा और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। Share and subscribe the channel RAVI SWAROOP online classes. तो बच्चा टाइम को वेस्ट नहीं करते, हम लोग स्टार्ट करते हैं हम अपना टॉपिक लाइफ प्रोसेस। तो बच्चा लाइफ प्रोसेस क्या होता है, सबसे पहला सवाल यहाँ पर ये जनरेट होता है कि सर लाइफ प्रोसेस जो चैप्टर का नाम है उसका मतलब क्या है। तो यहाँ पर साफ-साफ लिखा है प्रोसेस मतलब अपने लाइफ को सस्टेन करने के लिए जो बेसिक फंक्शन हम लोग परफॉर्म करते हैं।
जो बेसिक फंक्शन परफॉर्म करते हैं किसके लिए? अपने ज़िंदगी को सस्टेन करने के लिए, ज़िंदगी को जीने के लिए। वही क्या होता है हमारा लाइफ प्रोसेस। जो बेसिक फंक्शन, जो बेसिक प्रोसेस, जैसे कि खाना खाना, खाना पचाना, सांस लेना, ये सब क्या है? हमारा डेली लाइफ का प्रोसेस है जिससे हम लोग जिंदा रहते हैं, अपना जीवन जीते हैं। वही बेसिक फंक्शन क्या है हमारा? बेसिक फंक्शन क्या है जो हम लोग परफॉर्म करते हैं अपने लाइफ को सस्टेन करने के लिए, वही तो लाइफ प्रोसेस है। ठीक है बच्चा, ये समझ में आ गया होगा। तो वो बेसिक फंक्शन क्या क्या है जो क्लास टेंथ के बेसिस पे पढ़ना है? न्यूट्रिशन पढ़ना है हमें, रेस्पिरेशन पढ़ना है, ट्रांसपोर्टेशन पढ़ना है, देन एक्सक्रीशन पढ़ना है। बच्चा ये सारे जो सब टॉपिक्स हैं ये हमें एनिमल्स मतलब ह्यूमंस, ठीक है, ह्यूमंस एंड प्लांट्स, इन दोनों के बीच बच्चा हम लोग को ये पढ़ना है, एनिमल्स और प्लांट्स। पूरे चैप्टर में हम लोग जो भी पढ़ेंगे, न्यूट्रिशन पढ़ेंगे वो भी एनिमल्स में पढ़ेंगे और प्लांट्स में भी पढ़ेंगे, रिस्पायरेशन पढ़ेंगे वो भी एनिमल्स में पढ़ेंगे और प्लांट्स में भी पढ़ेंगे, ट्रांसपोर्टेशन पढ़ेंगे तो एनिमल्स में भी पढ़ेंगे मतलब ह्यूमंस के अंदर और प्लांट्स के अंदर, और एक्सक्रीशन भी पढ़ेंगे हम ह्यूमंस और प्लांट्स के अंदर। ये सारी चीज़ें जो होने वाली हैं बच्चा आपके पास, तो ये है ओवरव्यू पूरे चैप्टर का कि हमें क्या-क्या पढ़ना है, कैसे कैसे पढ़ते हुए जाना है। ठीक है बच्चा, देन स्टार्ट करते हैं हम लोग न्यूट्रिशन से बच्चा। तो <clears throat> न्यूट्रिशन क्या होता है? सबसे पहली चीज़ जो हमारे दिमाग में आनी चाहिए वो ये आनी चाहिए कि व्हाट इज न्यूट्रिशन, न्यूट्रिशन क्या होता है? तो बच्चा न्यूट्रिशन एक प्रोसेस है, प्रोसेस है, किस चीज़ का प्रोसेस है बच्चा? इनटेक ऑफ फूड, खाने को खाने, इनटेक ऑफ फूड, जो खाना हम लोग खाते हैं उसका जो प्रोसेस है, खाने को अंदर ले जाना और उसमें से एनर्जी निकालना, यूटिलाइज करना उसको अपना डेली फंक्शन परफॉर्म करने के लिए, जो बेसिक फंक्शन है, लाइफ प्रोसेस है, वो क्या है बच्चा? न्यूट्रिशन है। तो सिंपल सा चीज़ है, न्यूट्रिशन क्या है अगर कोई पूछे तो हम लोग क्या बोलेंगे बच्चा? The process of intake of food. ठीक है, न्यूट्रिशन एक ऐसा प्रोसेस है जिससे हम लोग खाना खाते हैं और उसको यूटिलाइज करते हैं अपना डेली फंक्शन जो है, बेसिक फंक्शन, उसको परफॉर्म करने के लिए। तो न्यूट्रिशन समझ में आ गया सर, एक प्रोसेस है जिसके थ्रू हम लोग खाना खा रहे हैं, अंदर जा रहा है और वहां से हम लोग उसको यूटिलाइज कर पा रहे हैं। तो न्यूट्रिशन बच्चा दो टाइप्स का होता है जो हमें क्लास टेंथ के बेसिस पे पढ़ना है, ऑटोट्रॉफिक और हेट्रोट्रॉफिक। आप लोग बचपन से पढ़ते हुए आए होंगे कि ऑटो मतलब क्या होता है। ऑटो मतलब खुद से, सेल्फ, ट्रॉफिक मतलब बनाना, सिंथेसाइज करना। तो जो खुद से बना लेते हैं, जैसे कि प्लांट्स हो गए, अपना भोजन अपना खाना खुद से बना लेना, दैट इज ऑटोट्रॉफिक। और हम लोग ह्यूमंस क्या होता है बच्चा, हम लोग दूसरे पे डिपेंडेंट होते हैं, इनडायरेक्टली प्लांट्स पे। ठीक है, प्लांट से हम लोग जो सब्जी आता है, सब्जी लेके आते हैं, देन बनाते हैं, मतलब we are indirectly depend on the plants, हम लोग प्लांट्स पे ही डिपेंडेंट हैं। तो बच्चा हम लोग क्या है, हेट्रोट्रॉफिक, क्योंकि हम लोग दूसरे पे dependent, depend on other for food. ठीक है, तो जो ऑटोट्रॉफिक होता है बच्चा वो दो टाइप का होता है, फोटोसिंथेसिस और केमोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस क्या होता है बच्चा, जिसमें जो प्लांट्स हैं, आप लोग बचपन से पढ़ते हुए आए होंगे कि लाइट के प्रेजेंस में जो खाना बनाते हैं वो क्या होता है, फोटोसिंथेसिस। फोटो मतलब लाइट, फोटोसिंथेसिस, तो फोटो मतलब क्या होता है बच्चा? फोटो मतलब होता है लाइट। तो लाइट के प्रेजेंस में जो हम लोग खाना बनाते हैं प्लांट्स लोग, वो होता है फोटोसिंथेसिस। केमोसिंथेसिस क्या है बच्चा? तो कुछ केमिकल्स के थ्रू, कुछ इनऑर्गेनिक केमिकल्स के थ्रू, कुछ इनऑर्गेनिक केमिकल्स के थ्रू जो ऑर्गेनिज्म अपना भोजन बनाते हैं लाइट के प्रेजेंस में नहीं, वो क्या होता है केमिकल के प्रेजेंस में, उन्हें बोलते हैं केमोसिंथेसिस। ठीक है, उन्हें क्या बोलते हैं हम लोग? केमोसिंथेसिस, जो केमिकल्स के प्रेजेंस में खाना बनाते हैं। ठीक है, देन इसमें अगर आपको एग्जाम्पल पूछा जाएगा फोटोसिंथेसिस का, तो सारे प्लांट्स जो आपको दिख रहे हैं वो तो फोटोसिंथेसिस करते हैं। अगर कीमो का पूछा जाएगा तो कीमोसिंथेसिस का जो एग्जाम्पल है बच्चा, वो एक कीमोसिंथेसिस का जो एग्जाम्पल है वो एक सल्फर बैक्टीरिया है। ठीक है, तो सल्फर बैक्टीरिया एक नाम एग्जाम्पल आप लोग कोई पूछे तो आप लोग बोल सकते हैं। ठीक है, सल <coughs> पर्पल सल्फर बैक्टीरिया, क्या एग्जाम्पल है इसका? पर्पल सल्फर बैक्टीरिया। ठीक है, ये केमिकल्स का यूज से अपना खाना बनाता है। देन हेट्रोट्रॉफिक बच्चा तीन टाइप का होता है, सेप्रोफाइट, पारासिटिक, होलोजोइक। होलोजोइक क्या होता है बच्चा? एमीबा और ह्यूमन भी बोल सकते हैं, इंसान। इंसान भी क्या है? एक होलोजोइक है। होलोजोइक मतलब क्या कि हम लोग जो खाना खाते हैं वो सॉलिड के फॉर्म में होता है। देन एक प्रोसेस होता है शरीर के अंदर, डाइजेशन होता है, एब्जॉर्प्शन होता है, ट्रांसपोर्टेशन होता है, ये पूरा प्रोसेस होता है जो जिस ऑर्गेनिज्म के अंदर हो कि एक सॉलिड खाना खाओ और प्रोसेस के थ्रू बहुत सारे प्रोसेस होते हैं उसको हमारे शरीर में पचाना और ट्रांसपोर्ट करना, दैट इज होलोजोइक। ठीक है, और पैरासिटिक क्या होता है बच्चा? सबको पता है। पैरासिटिक जैसे हमारे बालों में होता है लाइश, वो हमारे बालों में रहता है, उसका शेल्टर भी यहीं पे है और खाना भी हम ही से लेता है, खून चूसता रहता है हमारा। ठीक है, सेप्रोफाइट क्या होता है बच्चा? ये ना जो मर गए ऑर्गेनिज्म है उनके ऊपर रहता है और उनको साफ सफाई करता है, मतलब डेड ऑन डिकेइंग मैटर पे रहता है बच्चा। ठीक है, जैसे कि बैक्टीरिया हो गया, फंगी हो गया, ठीक है, जो लोग मर सड़े गड़े चीज़ों पे रहेगा और उन लोग को खाएगा बच्चा। ठीक है, तो ये हो गया सेप्रोफाइट्स। ठीक है, जैसे बैक्टीरिया, फंगी। ठीक है, then we are moving towards the next topic, photosynthesis क्या होता है। तो फोटोसिंथेसिस बच्चा बहुत ही आसान सा प्रोसेस है, लेकिन यहाँ पे हम लोग एक केमिकल रिएक्शन के थ्रू समझने की कोशिश करेंगे। पहले तो हम लोग को पता है अगर ये प्लांट्स है, ठीक है, तो रूट में से क्या होता है बच्चा, रूट में से क्या होगा, रूट के अंदर से जाता है पानी एच टू ओ, और जो एटमॉस्फेयर है वहां से क्या आ रहा है बच्चा, सी ओ टू। तो सी ओ टू और एच टू ओ मिलके क्या बना रहा है, सनलाइट और क्लोरोफिल पत्ते के अंदर जा रहा है। पत्ते में क्या है, सनलाइट और क्लोरोफिल आ रहा है, और ये दोनों मिलके C six H twelve O six बना रहा है, that is glucose, that is glucose बना रहा है। ठीक है, और ओ टू रिलीज हो रहा है। तो एक सिंपल सा प्रोसेस है बच्चा जो आपको दिख रहा होगा, लेकिन ये सिंपल सा प्रोसेस बच्चा आपको एक बार बता देता हूं कि दो स्टेप में होता है। दो स्टेप में होता है। पहला क्या होता है, absorption of sunlight by chlorophyll. ये जो क्लोरोफिल आपको दिख रहा है जो एक पत्ते के अंदर होता है, तो क्लोरोफिल प्लांट्स को ग्रीन रखने में हेल्प करता है। दूसरा, वो सनलाइट को ट्रैप करता है, जो भी सनलाइट आ रहा है वो लीव्स की तरफ ट्रैप हो रहा है, वो क्लोरोफिल के वजह से। तो क्लोरोफिल सबसे पहले ऑब्जर्व होता है। सेकेंड में क्या होता है बच्चा, Conversion of light energy into chemical energy by and hydrolysis of water. ये जो पानी है ना, जो रूट से जा रहा है, जो रूट से जा रहा है ऊपर की तरफ, ठीक है, प्लांट्स की तरफ, रूट से जो ऊपर जा रहा है, ये पानी पहले ब्रेक डाउन होगा, एच टू ओ ब्रेक डाउन होगा किसमें, एच टू और ओ टू में, ठीक है, एच टू और ओ टू में। तो पहला स्टेप है कि conversion of light energy into chemical energy and hydrolysis of water, H two और ओ टू में टूट गया। अब क्या होगा बच्चा, ये जो सी ओ टू है ये एच टू के साथ रिएक्ट करेगा, ये जो ओ टू है ये कहाँ आया, ये तो बाहर आ गया सीधे, ऑक्सीजन जो हम लोग ले लेते हैं प्लांट्स में से। अब जो एच टू है वो रिएक्ट करेगा सी ओ टू के साथ और हमारा ग्लूकोज रेडी होता है C six H twelve O six, यहाँ पे, दैट इज ग्लूकोज जो प्लांट्स का भोजन होता है। देखिए आप लोग यहाँ पे प्रिपेयर हो गया। तो तीन स्टेप्स इन्वॉल्व है फोटोसिंथेसिस में। सबसे पहला कि जो क्लोरोफिल सनलाइट को ऑब्जर्व करता है, और देखिए सनलाइट आया, एनर्जी आया, तो पानी क्या होगा, टूटेगा, पानी का हाइड्रोलिसिस हो जाएगा, तो एच टू और ओ टू में टूट गया। ये ओ टू हम लोग को डायरेक्टली मिल जाता है यहाँ से बाहर, हम लोग सांस क्या लेते हैं, ऑक्सीजन जो प्लांट्स देता है, और हाइड्रोजन फिर सी ओ टू के साथ रिएक्ट करके ग्लूकोज बनाएगा, जो प्लांट्स का भोजन प्रिपेयर हो गया। तो फोटोसिंथेसिस, फोटो मतलब लाइट, लाइट के हेल्प से जो प्लांट्स अपना खाना बनाते हैं, दैट इज फोटोसिंथेसिस। तो होप आप लोग को समझ में आ गया होगा ये। देन बच्चा फोटोसिंथेसिस के बाद जो नेक्स्ट था वो था केमोसिंथेसिस। वो मैं पहले ही समझा चुका हूं कि कुछ इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस, कुछ इनऑर्गेनिक मटेरियल के हेल्प से जो ऑर्गेनिज्म अपना खाना बनाते हैं उसमें लाइट नहीं होता है, उसमें लाइट का हेल्प नहीं लेते हैं वो लोग, ठीक है। जैसे purple sulphur, purple sulphur bacteria, ये लोग क्या होते हैं, ये लोग लाइट का हेल्प नहीं लेते हैं, ये लोग डायरेक्टली, ये लोग डायरेक्टली केमिकल के हेल्प से अपना खाना बनाते हैं, तो केमोसिंथेसिस बोलते हैं पल्पर सल्फर को बैक्टीरिया, ठीक है। ये एग्जाम्पल याद रखिएगा बच्चा। नेक्स्ट, अब हम लोग खाना खा चुके हैं न्यूट्रिशन, ठीक है। तो उस न्यूट्रिशन में ही एक और टॉपिक है बच्चा, न्यूट्रिएंट्स क्या होता है। न्यूट्रिएंट्स क्या होता है, तो न्यूट्रिएंट्स होता है बच्चा कंपोनेंट्स ऑफ फूड, जैसे कि विटामिन हो गया, ठीक है, विटामिन हो गया, मिनरल हो गया, पोषक तत्व खाने में, ठीक है, फैट हो गया, कार्बोहाइड्रेट हो गया, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट्स हो गया, एंड प्रोटीन हो गया, एंड प्रोटीन हो गया। तो बच्चा ये सब जो पोषक तत्व हैं जो खाने में होता है, vitamin, mineral, fat, carbohydrates, protein, ये सब न्यूट्रिएंट्स होता है, कंपोनेंट है, खाने का एक कंपोनेंट है। और न्यूट्रिशन क्या होता है, वो प्रोसेस है जिससे खाना अंदर जा रहा है। तो अभी हम लोग को डाइजेशन सीखना है। डाइजेशन में क्या है, सिंप्लीफिकेशन ऑफ न्यूट्रिएंट्स, मतलब जो पोषक तत्व है vitamin, mineral, carbohydrate, fat, vitamin, उसको तोड़, उसको तोड़ना। सिंप्लीफिकेशन मतलब ब्रेक डाउन। डाइजेशन में होता है क्या है बच्चा, ब्रेक डाउन होता है, जो भी हम लोग न्यूट्रिएंट्स खा रहे हैं उसका ब्रेक डाउन। तो सबसे पहले खाना कहाँ जाता है बच्चा, माउथ में। खाते कहाँ से हैं, माउथ में। माउथ से फिर फूड पाइप में। ये जो फूड पाइप है इसमें खाना जाएगा, देन कहाँ जाएगा, हमारे पेट में जाएगा, स्टोमक में जाएगा, देन वहाँ से स्मॉल इंटेस्टाइन में, और स्मॉल इंटेस्टाइन ही वो लास्ट साइट है जहाँ पे खाना डाइजेस्ट होता है। बहुत एग्जामिनेशन में ये आता है बच्चा, where is the last site in human beings where food got digest. तो बच्चा वो स्मॉल इंटेस्टाइन है जहाँ पे खाना डाइजेस्ट होता है लास्ट बार, देन वहाँ से फिर पूरे बॉडी में चला जाता है खाना ब्लड के थ्रू। और जो वेस्ट मटेरियल है वो लार्ज इंटेस्टाइन में आएगा, जो एक्स्ट्रा वाटर है, और वहाँ से फिर एनस के थ्रू एक्सक्रिएट हो जाता है, बाहर आ जाता है। ठीक है, समझ गए होंगे आप लोग। सबसे पहले mouth, then food pipe, then पेट, देन स्मॉल इंटेस्टाइन, खाना डाइजेस्ट हो गया। अब जो एक्स्ट्रा वेस्ट मटेरियल है वो लार्ज इंटेस्टाइन में जाएगा और लार्ज इंटेस्टाइन के थ्रू फिर एनस के थ्रू बाहर आ जाएगा। ठीक है, अब बच्चा हम लोग जो डाइजेशन सीखेंगे, जैसे मैंने आपको बताया न्यूट्रिएंट्स होते हैं ये सब, कार्बोहाइड्रेट्स, फैट्स, विटामिन, मिनरल, ठीक है, ये सारे जो न्यूट्रिएंट्स हैं ये सब ब्रेक डाउन होंगे, ये सब टूटेंगे। तो कार्बोहाइड्रेट्स किस में टूटेगा? ग्लूकोज में। और वो कहाँ टूटता है बच्चा? माउथ में ही टूटता है, माउथ में ही टूटता है। वो हम लोग आगे देखेंगे कि माउथ में जैसे हम लोग खाते हैं तो माउथ से क्या निकलता है? सालिवा निकलता है, सालिवरी एमाइलेज के अंदर से जो लार होता है, लार वो निकलता है और वो माउथ के अंदर ही डाइजेशन स्टार्ट हो जाता है। ग्लूकोज जो है वो ग्लूकोज बन रहा है, कार्बोहाइड्रेट्स ब्रेक डाउन हो रहा है। देन फैट टूटता है फैटी एसिड में बच्चा, फैट टूटेगा फैटी एसिड में स्मॉल इंटेस्टाइन में जाके। प्रोटीन टूटता है अमीनो एसिड में, प्रोटीन टूटता है अमीनो एसिड में, ये स्टोमक में ही टूट जाता है, ठीक है, और बचा कुचा स्मॉल इंटेस्टाइन में भी टूटता है, ठीक है। तो इस तरीके से ये सारे डाइजेशन के पार्ट्स हैं जो कार्बोहाइड्रेट्स ब्रेकडाउन होकर ग्लूकोज बन रहा है। ग्लूकोज क्या है? एक सिंपल कंपाउंड है और कार्बोहाइड्रेट्स एक कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है। तो कॉम्प्लेक्स में से सिंपलर सब्सटेंस में टूट रहा है ये सब, ठीक है बच्चा। Carbohydrates, fats and protein are energy provider, ये सब एनर्जी प्रोवाइडर है, तो ये सब ब्रेक डाउन होता है। बट आप लोग ध्यान देना, विटामिन और मिनरल ये दोनों हमारे शरीर में ब्रेक डाउन नहीं होते हैं। खाने के अंदर विटामिन और मिनरल जरूरी होता है। हम लोग गोली भी खाते हैं, विटामिन सी, विटामिन डी, ठीक है। तो विटामिन और मिनरल ये दोनों ब्रेकडाउन नहीं होता है। क्यों? क्योंकि हमारे शरीर को इनकी ज़रूरत होती है। क्योंकि विटामिन ए की कमी से बीमारी होता है, विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी, ए की कमी से नाइट ब्लाइंडनेस। तो अगर हमारे शरीर के अंदर ये नहीं रहेगा विटामिन्स तो हमें बीमारी होने लगेगा। इसीलिए ये विटामिन जैसा है वैसा ही रहता है, इसको तोड़ने की जरूरत नहीं पड़ता, ये खुद ही सिंपल कंपाउंड है, ठीक है, कॉम्प्लेक्स नहीं है, और इसका जरूरत हमारे शरीर को है। बाकी कार्बोहाइड्रेट्स, फैट्स एंड प्रोटीन ये एनर्जी प्रोवाइडर्स है, ये हमारे शरीर को एनर्जी देता है, ठीक है। और विटामिन और मिनरल ये हमारे शरीर में जो बीमारी होता है उनके खिलाफ लड़ने में हेल्प करता है। तो विटामिन और मिनरल को वैसे ही रहना है, और कार्बोहाइड्रेट, फैट और प्रोटीन ब्रेकडाउन होता है ग्लूकोज, फैटी एसिड और अमीनो एसिड में। अब किसके हेल्प से होता है, क्या होता है, ये हम लोग आगे पढ़ेंगे।
तो बच्चा हम लोग माउथ के अंदर सबसे पहले एक जो टीथ है वो भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है, क्योंकि टीथ क्या करता है, खाना खाएँगे सबसे पहले टीथ ही तो खाने पे लगेगा ना, और उसको खाने को ग्राइंडिंग करता है, ठीक है। तो चार टाइप का टीथ होता है बच्चा, incisor, canines, premolar, molar. Incisor ये आगे का चार दांत बच्चा इंसीजर होता है। देन ये जो नोक चोखा वाला दांत है जो नोकीला होता है वो कैनीज है बच्चा, जिस, ठीक है। फिर प्री मोलर आएगा दो दांत, और फिर मोलर आ जाएगा, ठीक है। तो ये चार दांत होते हैं, इंसीजर्स, कैनीज, प्री मोलर, मोलर। तो इंसीजर्स क्या करता है, कटिंग टीथ है बच्चा, खाने को सबसे पहले काटने में हेल्प करता है इंसीजर। कैनीज क्या है, टीयरिंग टीथ, ठीक है, जो फ्लेश व्लेश है उसको फाड़ने में हेल्प करता है, टीयरिंग टीथ है ये नोकीला। देन प्री मोलर आता है, वो खाना जो ब्रेकडाउन हो जाता है उसको और ब्रेक करता है, कौन, pre molar. And then last में जो ये मोलर है ये क्या करता है, ग्राइंडिंग कर देता है। जैसे मिक्सी में हम लोग पीस देते हैं ना, वो पूरा का पूरा एकदम चटपट चटपट होता है, एकदम ग्राइंडिंग हो जाता है, ठीक है, पाउडर की तरह हो जाएगा खाना। सबसे पहले ये चार टीथ इंसीजर क्या करेगा, खाना खाए उसको तोड़ेगा। देन मांस हो गया, फ्लेश हो गया, ठीक है, कोई हार्ड चीज हो गया, उसको फाड़ने में ये जो नुकीला दांत है वो हेल्प करता है। देन प्री मोलर, ये प्री मोलर ये क्या करेगा, खाने को और छोटा करेगा। देन लास्ट वाला जो होता है बच्चा दांत, ठीक है, मोलर, वो पूरा ग्राइंडिंग कर देगा, मतलब पाउडर के फॉर्म में कर देगा खाने को। तो यहाँ पर जो टीथ है वो मेजर रोल प्ले कर रहा है, क्योंकि जो हम लोग सॉलिड खाना खाए हैं, ठीक है, उसको हम लोग को पूरी तरीके से लिक्विड बनाना है। तो एक प्रोसेस के थ्रू बनता है। सबसे पहले माउथ में जो टीथ है वो खाना जो सॉलिड है, जैसे रोटी सब्जी खाए हैं तो रोटी सब्जी खाएँ, अब उसको ग्राइंडिंग करते हैं हम लोग माउथ में, जो टीथ है चारों मेजर रोल प्ले कर रहा है। देन उसके बाद बच्चा माउथ के जो इनर लीनिंग में, माउथ के इनर लीनिंग में क्या होता है, सालिवरी ग्लैंड होता है। क्या होता है बच्चा, सालिवरी ग्लैंड, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। सालिवरी ग्लैंड क्या करता है बच्चा, एक सालिवरी ग्लैंड से एक एंजाइम रिलीज होता है। क्या होता है, एक एंजाइम रिलीज होता है, ठीक है, जिसका नाम है सालिवरी अमाइलेज। सालिवरी अमाइलेज जिसको हम लोग लार भी बोल देते हैं बच्चा, जो लार गिरता है हम लोग का टेस्टी टेस्टी खाना देख के। ये सालिवरी अमाइलेज क्या करता है बच्चा, जो खाने के अंदर कंपोनेंट में कार्बोहाइड्रेट्स है ना, उसको ब्रेक डाउन करके ग्लूकोज बना देता है। मतलब कॉम्प्लेक्स था कार्बोहाइड्रेट्स, उसको तोड़ के एक सिंपल चीज बनाया, मतलब कार्बोहाइड्रेट्स के तो कंपेरिजन में सिंपल ही है, ग्लूकोज बना दिया, ठीक है। तो सबसे पहले जो ब्रेकडाउन ऑफ फूड मतलब डाइजेशन कहाँ से स्टार्ट होता है, यहाँ से एक सवाल बन रहा है बच्चा। सबसे पहला ऑर्गन कहाँ पे डाइजेशन स्टार्ट हो रहा है, वो है माउथ, ठीक है। माउथ में टीथ भी क्या कर रहा है, खाने को काट रहा है, छोटा कर रहा है। देन सैलिवरी ग्लैंड से एक अमाइलेज निकलता है, सालिवा जिसको लार भी बोलते हैं, वो कार्बोहाइड्रेट को, जो कि कंपोनेंट है खाने का, पोषक तत्व का एक कंपोनेंट है, carbohydrate, fat, vitamin, mineral, protein. तो कार्बोहाइड्रेट ये क्या होता है, टूट जाता है माउथ के अंदर ही ग्लूकोज के, ग्लूकोज में।
देन बच्चा खाना माउथ में ये सारा चीज हो गया। देन माउथ से फिर कहाँ गया? एसोफेगस। कहाँ जाएगा? एसोफेगस। तो एसोफेगस आप लोग देख रहे होंगे ये, ठीक है, खाने की नली बोलते हैं। एसोफेगस में ये जो खाना है ये जो नीचे जाता है, ये मान लो फूड पाइप है, ये जो फूड है ये जो नीचे जाता है, तो जो इनर लीनिंग है ना बच्चा, ये जो इनर लीनिंग है ना फूड पाइप का, वो एक मूवमेंट करता है, ठीक है, वो फोर्स एग्जर्ट करता है। ऐसे ये फूड पाइप है, ये एक ऐसे ऐसे मूवमेंट करेगा, मतलब खाने को नीचे धकेलेगा, ऐसे नीचे ढकेलेगा। तो ये जो मूवमेंट हो रहा है ना इनर लीनिंग से, उस मूवमेंट को बोलते हैं पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट, ठीक है। Food now passes to stomach through oesophagus by the process of peristalsis. मतलब खुद ही सोचो आप, अगर ये फूड पाइप है, ठीक है, ये फूड पाइप है बच्चा, और यहाँ पे खाना है, भोजन है, ये नीचे कैसे जाएगा, फूड पाइप से नीचे कैसे जाएगा? तो जो इनर लीनिंग है ना, वो खुद ही एक ऐसा शेप ले लेता है, खाना के आते ही अपने आप उसको नीचे ढकेलता है। And that movement is known as peristalsis movement, जो एसोफेगस दिखाता है, ठीक है, समझ में आ गया होगा। एग्जामिनेशन में ये भी यहाँ से सवाल बनते हैं। देन खाना जो है खाए, दांतों में उसने क्या किया, तोड़ा। देन सलिवरी अमाइलेज लार ने क्या किया, कार्बोहाइड्रेट्स को तोड़ के ग्लूकोज बना दिया। देन यहाँ गया, यहाँ पे क्या हुआ बच्चा, एसोफेगस फूड पाइप में क्या हुआ, उसको पेरिस्टालिसिस मूवमेंट से वो नीचे गया, नीचे जाएगा बच्चा पेट में। तो पेट से बच्चे तीन चीज निकलती है, पहला H C L, then pepsin, then mucus. अब इन तीनों, तीनों चीजों को हम लोग को समझना है बच्चा। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि पेप्सिन क्या करता है, जो हमारे खाने में प्रोटीन है, पेप्सिन क्या करता है कि जो हमारे खाने में प्रोटीन है, ठीक है, इन प्रोटीन को वो तोड़ता है अमीनो एसिड में। किसमें ब्रेक डाउन करेगा बच्चा, अमीनो एसिड में, ठीक है, क्योंकि सिंपल कंपाउंड में तोड़ना है तो प्रोटीन को अमीनो एसिड में पेप्सिन तोड़ रहा है। लेकिन मान लो बच्चा, अगर ये फूड पाइप एसोफेगस दिख रहा है, एसोफेगस से ये खाना आया यहाँ पे, ठीक है, अब खाना आया तो खाना आने के बाद पेप्सिन डायरेक्ट इस पे एक्ट नहीं कर पाएगा, पेप्सिन जो है इस पे डायरेक्ट एक्ट नहीं कर पाएगा। तो उसके लिए क्या होना पड़ेगा बच्चा, उसके लिए बच्चा खाने में पहले एच सी एल एसिडिक बनाना होगा। खाने को कैसा बनाना होगा, एसिडिक। एसिडिक बनाने के लिए खाने में क्या मिलता है बच्चा, एच सी एल। क्या मिलेगा, H C L, hydrochloric acid. तो आप लोग खुद सोचिए, हाइड्रोक्लोरिक एसिड एक स्ट्रॉन्ग एसिड है बच्चा, ठीक है, एक मिनरल एसिड है, स्ट्रॉन्ग एसिड है, जो हमारे लिए कितना हानिकारक है, हाथ पे पड़ेगा हाथ जल सकता है। तो पेट जैसे कोमल चीज में कैसे आ रहा है वो, कैसे हमारा पेट जल नहीं रहा है? तो बच्चा यहाँ पर इसको प्रोटेक्शन देने के लिए हमारे पेट को म्यूकस प्रेजेंट होता है। म्यूकस एक चिपचिपा सा सब्सटेंस है, म्यूकस एक चिपचिपा सा सब्सटेंस है जो यहाँ पर इनर लीनिंग में प्रेजेंट होता है, ठीक है, जो इसके इनर लाइनिंग में ऐसे प्रेजेंट होता है और जो भी एच सी एल रिलीज हो रहा है उसको ना बाहर जाने नहीं देता है, इनर लाइनिंग में ऐसे प्रेजेंट है, उसको प्रोटेक्ट कर रहा है, उसको वहीं पे रख रहा है। और वो कम अमाउंट में रिलीज होता है, इतना ही रिलीज होता है ताकि वो बस खाने को क्या बना दे, एसिडिक बना दे। और खाना एसिडिक बनेगा जैसे ही पेप्सिन उस पर अटैक करेगा, तो पेप्सिन वेट करता है क्या चीज़ का कि भाई ऐसे कैसे ऐड करेंगे, पहले खाना एसिडिक हो जाए। तो एच सी एल जैसे ही खाने में मिला, खाना हो गया एसिडिक, उस पर पेप्सिन कहा कि हमला, तो पेप्सिन ने हमला कर दिया। अब पेप्सिन क्या तोड़ेगा, प्रोटीन पे अटैक करेगा। खाने के अंदर बहुत सारे कंपोनेंट्स हैं, तो उस पर बस प्रोटीन को अटैक करेगा और प्रोटीन, प्रोटीन को क्या करेगा, अमीनो एसिड में तोड़ देगा। भाई प्रोटीन भी टूट गया। अब म्यूकस क्या कर रहा है, एक प्रोटेक्टिव लेयर की तरह एक्ट कर रहा है, इनर लाइनिंग में होता है बच्चा, इनर लाइनिंग में, और प्रोटेक्टिव लेयर की तरह एक्ट कर रहा है, एच सी एल से प्रोटेक्ट कर रहा है। और एच सी एल का क्या काम है, खाने को एसिडिक बना देना, ठीक है। ये बच्चा हमारा पेट के अंदर जो भी हो रहा था मैंने आपको समझा दिया कि पेट के अंदर तीन चीजें रिलीज होती हैं, H C L, mucus and pepsin. Pepsin काम करे इसलिए एच सी एल आता है, और एच सी एल जो है वो हमारे शरीर के लिए हानिकारक ना हो, शरीर जला ना दे, इसलिए हम लोग म्यूकस वहां पर प्रेजेंट होता है, प्रोटेक्टिव लेयर। अब आप लोग सुनते होंगे कभी-कभी कि हमारे पेट में एसिडिटी हो जाता है और हम लोग ढेकार मारते हैं ऐसे, ठीक है, ढेकार आता है, एसिडिक हो जाता है हमारा पेट, एसिडिटी हो जाती है। तो उस केस में बच्चा हम लोग क्या पीते हैं, इनो। इनो पीते हैं। क्यों? क्योंकि इनो क्या होता है, एक बेस होता है, और हमारे पेट में एसिड हो गया है, क्यों? क्योंकि एच सी एल ज़्यादा रिलीज हो गया है। जब एच सी एल ज़्यादा रिलीज हो जाता है यहाँ पे पेट के अंदर, ठीक है, तो हम लोग इनो खाएंगे और इनो बेसिक होता है तो उसको न्यूट्रलाइज कर देता है। एसिड और बेस क्या होगा बच्चा, एसिड प्लस बेस क्या होगा, न्यूट्रलाइज कर देगा हमारे दर्द को। तो हमारा पेट जो है, जो इरिटेशन हो रहा था पेट में, ठीक है, जब गैस हो जाता होगा, बहुत बच्चे रिलेट कर पाते होंगे, उनका मन नहीं लगता होगा, पेट में दर्द, बेचैनी, ढेकार, इस सबको शांत कर देता है इनो चुटकी में, <laughs> ठीक है। तो इनो का प्रचार नहीं कर रहा हूँ, बता दिया मैंने कि वो एसिडिक कैसे हो जाता है, क्योंकि ज़्यादा एच सी एल रिलीज हो जाता है उस केस में, ठीक है। तब अब हम लोग का जो खाना है बच्चा, <clears throat> अभी तक हम लोग स्मॉल इंटेस्टाइन में आ चुके हैं। तो सबसे पहले माउथ में क्या हुआ, कार्बोहाइड्रेट्स जो है वो टूट गया ग्लूकोज में। उसके बाद स्मॉल इंटेस्टाइन में क्या हुआ बच्चा, सॉरी स्मॉल इंटेस्टाइन में तो अभी आए हैं हम लोग ना। उसके बाद <clears throat> बच्चा हम लोग सबसे पहले क्या हुआ था, माउथ में, माउथ में क्या हुआ था बच्चा, माउथ में कार्बोहाइड्रेट्स ग्लूकोज में टूटा। देन स्टोमक में क्या हुआ, प्रोटीन अमीनो एसिड में टूटा, ठीक है। तो ग्लूकोज और अमीनो एसिड ये दो चीज़ बन चुकी है। अब जब हम लोग आते हैं, देखो बच्चा ये है फूड पाइप, ठीक है, एसोफेगस, यहाँ पे स्टोमक है, ठीक है। अब स्टोमक से जो खाना निकला फिर ये निकले के गया स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर, ठीक है। कहाँ गया बच्चा, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर गया।
अब स्मॉल इंटेस्टाइन में क्या हो रहा है वो देखिए अब आप लोग। स्मॉल इंटेस्टाइन में क्या होता है बच्चा, जो भी खाना जाएगा पेट से निकल के, तो पेट में तो खाना एसिडिक हो चुका था। अब यही एसिडिक वाला खाना कहाँ गया, स्मॉल इंटेस्टाइन में। तो बच्चा स्मॉल इंटेस्टाइन है, तो ये हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन है, तो इसके आजू में होता है पेनक्रियाज और इसके बाजू में होता है लीवर, ठीक है। आजू में पेनक्रियाज, बाजू में लीवर। तो पेनक्रियाज क्या इसको देता है बच्चा, तो पेनक्रियाज इसको देता है पेनक्रियाटिक जूस। क्या देता है, पेनक्रियाटिक जूस। अब पेनक्रियाटिक जूस में क्या क्या आएगा, कोई बता पाएगा? पेनक्रियाटिक जूस में क्या क्या आएगा? तो पेनक्रियाटिक जो जूस आ रहा है इसके अंदर बच्चा तीन चीजें आती हैं, ट्रिप्सिन, लिपेज और पेनक्रियाटिक अमाइलेज। पेनक्रियाटिक अमाइलेज। तो बच्चा अब यहाँ पे क्या हो रहा है, जो ट्रिप्सिन है बच्चा, वो ट्रिप्सिन क्या करेगा, सेम प्रोटीन को तोड़ेगा, प्रोटीन को तोड़ेगा। किसमें तोड़ता है प्रोटीन को, किसमें तोड़ता है बच्चा, अमीनो एसिड में, अमीनो एसिड में। लिपिस क्या करेगा बच्चा, फैट को तोड़ेगा, फैट को किसमें तोड़ेगा, फैटी एसिड में, ठीक है, फैट को किसमें तोड़ेगा, फैटी एसिड में। एंड पेनक्रियाटिक अमाइलेज, ठीक है, पेनक्रियाटिक अमाइलेज क्या कर रहा है बच्चा, पेनक्रियाटिक अमाइलेज क्या कर रहा है, जो माउथ में कार्बोहाइड्रेट्स को तोड़ा गया था ग्लूकोज में, तो बचा कुचा जो भी कार्बोहाइड्रेट्स है, बचा कुचा जो भी कार्बोहाइड्रेट्स है उसको ग्लूकोज के फॉर्म में ये तोड़ देता है। कहाँ पे, पेनक्रियाटिक अमाइलेज, ठीक है। तो प्रोटीन तो हमारा पेट में भी टूटा था, टूटा था ना स्टोमक के अंदर प्रोटीन अमीनो एसिड में, ठीक है। कौन तोड़ा था, पेप्सिन ने तोड़ा था, पेप्सिन ने तोड़ा था। पेप्सिन कहाँ पे तोड़ा था बच्चा, ये पेट में तोड़ा था, स्टोमक में। अब जो बचा कुचा प्रोटीन है वो स्मॉल इंटेस्टाइन में क्या होगा, टूटेगा, और स्मॉल इंटेस्टाइन में कौन तोड़ेगा उसको, ट्रिप्सिन। लेकिन बच्चा यहाँ पे एक और चीज इंपॉर्टेंट है कि मैंने जैसे बोला कि लीवर भी कुछ देता है, तो लीवर पेट में क्या देता है, बाइल जूस, बाइल जूस। अब बाइल जूस क्या करता है बच्चा, बाइल जूस जो भी खाना है, खाना जो पेट से आ रहा है एसिडिक, उसको बाइल जूस क्या करेगा, बेसिक बना देगा, बेसिक बना देगा या अल्कलाइन बना देता है खाने को। क्योंकि जब तक बेसिक नहीं बनेगा तब तक ट्रिप्सिन एक्ट नहीं करेगा, जब तक बेसिक नहीं बनेगा तब तक ट्रिप्सिन उसको एक्ट नहीं करेगा, ट्रिप्सिन प्रोटीन को नहीं तोड़ेगा अमीनो एसिड में। तो जो खाना पेट से निकल के आया स्मॉल इंटेस्टाइन में, पेट से स्मॉल इंटेस्टाइन में, उसको बेसिक बनाना है। और बेसिक कौन बनाएगा, बेसिक बनाएगा बच्चा लीवर में से जो निकल के आ रहा है बाइल जूस, वो।
और बच्चा बाइल जूस का पहला काम क्या है, बेसिक बना देना, ताकि, ताकि ये जो ट्रिप्सिन है वो उसको प्रोटीन को अमीनो एसिड में तोड़ दे। और दूसरा बच्चा बाइल सॉल्ट रिलीज होता है, दूसरा बाइल जूस में से बाइल सॉल्ट रिलीज होता है जो फैट को इमल्सीफाई करता है। इमल्सीफाई मतलब ब्रेक डाउन करना, फैट को इमल्सीफाई करना। इमल्सीफाई मतलब देखो यहाँ पे लिखा है ना बाइल सॉल्ट इमल्सीफिकेशन, मतलब जो बड़ा बड़ा फैट है उसको छोटे छोटे ग्लोब्यूल्स में तोड़ना, ब्रेक डाउन करना। और जब फैट में टूट जाएगा तो आराम से लिपेज क्या करेगा, इसको ब्रेक डाउन कर देगा। कैसे, क्या करेगा, फैट को फैटी एसिड बना देगा, फैट को फैटी एसिड में ब्रेक डाउन कर देगा बच्चा। तो फैट जो बाइल सॉल्ट है वो भी बाइल जूस में से निकलता है। और बाइल जूस का काम क्या है, फूड को अल्कलीन बना देना, अल्कलाइन बना देना, ताकि पेनक्रियाटिक जूस उस पर एक्ट कर पाए, ठीक है। मतलब उस पर कौन एक्ट कर पाए, पेनक्रियाटिक जूस में ट्रिप्सिन एक्ट कर पाए बच्चा, उसको प्रोटीन को तोड़ दे अमीनो एसिड में। समझ में आ गया होगा आपको बच्चा। तो अभी तक स्मॉल इंटेस्टाइन में बच्चा सब कुछ टूट गया, हमारा कार्बोहाइड्रेट्स भी टूट गया, प्रोटीन भी टूट गया एंड फैट भी टूट गया। तो कार्बोहाइड्रेट्स टूटा ग्लूकोज के अंदर, प्रोटीन टूटा अमीनो एसिड में, फैट टूटा फैटी एसिड में। अब सब कुछ टूट चुका है, सब कुछ बच्चा लिक्विड के फॉर्म में हो गया है। अब उसको क्या काम है, स्मॉल इंटेस्टाइन का मेजर रोल क्या है, पूरे बॉडी में कैसे जाएगा यहां से। तो बच्चा स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है विली, ठीक है। विली क्या होता है बच्चा, जैसे ये स्मॉल इंटेस्टाइन है, ठीक है, ये स्मॉल इंटेस्टाइन है, तो यहाँ पे विली लाइक प्रोजेक्शन है बच्चा, ठीक है, फिंगर लाइक प्रोजेक्शन बोलते हैं। ये क्या करता है, सरफेस एरिया इंक्रीज कर देता है। और यहाँ पर बच्चा जो भी, यहाँ पर जो भी प्रेजेंट है खाना जो लिक्विड के फॉर्म में है, ठीक है, ये यहाँ से ऑब्जर्व हो जाएगा, ठीक है, और ऑब्जर्व होके ये क्या करता है, ब्लड वेसल्स में मिला देगा। इस साइड क्या करेगा, ब्लड वेसल्स में मिला देगा, और ब्लड वेसल्स के थ्रू ये पूरे बॉडी में ट्रांसपोर्ट हो जाता है ब्लड में मिलके, ठीक है। क्या, जो खाना है, खाना मतलब अमीनो एसिड, ठीक है, फैटी एसिड, ग्लूकोज, ये सब के फॉर्म में चेंज हो चुका है। अब स्मॉल इंटेस्टाइन में है तो स्मॉल इंटेस्टाइन में एक फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होता है जिसको हम लोग विल्ली बोलते हैं बच्चा। फिंगर लाइक प्रोजेक्शन यहाँ पे लिखा है, ये फिंगर है बच्चा, एंगर नहीं, finger like projection. It absorbs fatty acid, glycerol, everything and then taken by blood vessels, जो मैंने आपको समझा दिया अभी बच्चा, ठीक है। तो स्मॉल इंटेस्टाइन से जो भी खाना है वो ब्लड वेसल में मिलके हमारे बॉडी की तरफ जा चुका है, क्योंकि ब्लड पूरे शरीर में जाता है, तो ब्लड में खाना मिलके पूरे शरीर में जा रहा है यहाँ पे। अब जो वेस्ट मटेरियल है बच्चा, जो वेस्ट मटेरियल है वो आ जाएगा लार्ज इंटेस्टाइन में। जो वेस्ट मटेरियल है वो कहाँ आ गया बच्चा, अब लार्ज इंटेस्टाइन में।
अब यहाँ पे जो एक्स्ट्रा वाटर है बच्चा, जो एक्स्ट्रा वाटर है वो लार्ज इंटेस्टाइन में आ गया, और जो वेस्ट है वो लार्ज इंटेस्टाइन में आ गया, और यहाँ से बच्चा लार्ज इंटेस्टाइन के थ्रू होते हुए कहाँ जाएगा, एनएस के थ्रू निकल जाएगा बाहर, ठीक है। तो लार्ज इंटेस्टाइन का देख लेते हैं, ठीक है। लार्ज इंटेस्टाइन 1.5 मीटर का होता है बच्चा, 1.5 मीटर का होता है, जैसे मैंने आपको बताया, ठीक है। यहाँ पे भी नहीं होगा। मेनली ऑब्जर्व एक्सेस वाटर, जो भी एक्सेस वाटर है उसको ऑब्जर्व करता है लार्ज इंटेस्टाइन, और फाइनली द वेस्ट, जो भी वेस्ट है is thrown out of anus, anus के थ्रू बाहर चला जाता है। और बच्चा एनस से पहले एक चीज आता है एनल स्पिंचर, ठीक है। ये क्या करता है, control the waste for excretion. मतलब ऐसा थोड़ी ना है कि जब मन तब वेस्ट मटेरियल बाहर निकल रहा है, ऐसा नहीं है। हम लोग कंट्रोल भी तो करते हैं। जैसे कई लोग मान लो जैसे टॉयलेट बिजी है, ठीक है, कोई घुसा हुआ है, तो ऐसा थोड़ी ना है कि गेट के बाहर खड़े हैं हम लोग और वहीं पे कर दें, ऐसा नहीं है ना। हम लोग कंट्रोल करते हैं। वो कंट्रोल कौन करवा पाता है बच्चा, एनल स्पिंचर करा पाता है, जो कंट्रोल करा पाता है। और जो भी एक्स्ट्रा वाटर है, एक्सेस वाटर है, जो डाइजेस्ट नहीं हो पाया है, जो वेस्ट है, वो लार्ज इंटेस्टाइन जो कि 1.5 मीटर का है उसके थ्रू क्या जाएगा बच्चा, एनल में जाएगा और वहां से बाहर आ जाता है। अब एक चीज है बच्चा यहाँ पर अपेंडिक्स, तो अपेंडिक्स के बारे में पढ़ना है। अपेंडिक्स क्या है, एक वेस्टिजियल ऑर्गन है, मतलब किसी काम का नहीं है, वो इसी तरह पड़ा हुआ है, उसका कोई यूज नहीं है। डाइजेशन में बच्चा अपेंडिक्स यूज ही नहीं आता है, कहीं भी यूज नहीं आता है। तो उसके बारे में हिंदी में यहाँ पे लिखा हूँ मैंने, लिख-, उसके बारे में हिंदी में लिखा है मैंने कि जो मैदा होता है ना या सूजी, हम लोग क्यों बोलते हैं कि ज़्यादा नहीं खाना चाहिए, क्योंकि मैदा और सूजी वो लोग डाइजेस्ट नहीं होता है, वो सीधा जाएगा अपेंडिक्स पे अटक जाता है कभी-कभी। तो जब अटक जाएगा वहाँ पे तो जमा हो जाता है, अपेंडिक्स के आसपास ऐसे जमा हो जाएगा, ठीक है। तो अब मान लो डाइजेस्ट तो हो नहीं रहा है, अपेंडिक्स के बाहर जमा हो गया, तो वो ना क्या करता है, इन्फेक्शन कर देता है बच्चा, और इन्फेक्शन हो जाता है, जिसकी वजह से हम लोग बोलते हैं इसको अपेंडिक्स हो गया है। तो अपेंडिक्स हो थोड़ी नहीं जाता है, अपेंडिक्स तो एक बॉडी का नाम है, एक बॉडी पार्ट का नाम है अपेंडिक्स। अपेंडिक्स एक बॉडी पार्ट का नाम है जो कि वेस्ट है एकदम, उसका कोई यूज नहीं है हमारे शरीर में। जो भी हम लोग मैदा वाला खाना खाते हैं, जैसे रोल हो गया, एग रोल हो गया, या वेज रोल हो गया, या चाउमीन हो गया, ये सब ज़्यादा क्यों नहीं खाना चाहिए, क्योंकि उसमें मैदा होता है और मैदा कभी-कभी डाइजेस्ट नहीं होता है, जैसे खाए वैसे ये निकल के गया और जाना चाहिए ऐसे एक्सक्रीट एनल के थ्रू बाहर, तो ये जाएगा अपेंडिक्स में चिपक जाएगा। अब जब अप-, अपेंडिक्स में चिपक गया तो फिर वहाँ पे क्या हो जाता है बच्चा, इन्फेक्शन करा देता है ये, ठीक है, जिसके कारण फिर हम लोग को ऑपरेशन करना पड़ता है। और ऑपरेशन में क्या होता है, अपेंडिक्स को हटाना पड़ता है और अपेंडिक्स निकालना पड़ता है वहां से, ताकि इन्फेक्शन आगे ना बढ़े। तो बच्चा हम लोग, तो बच्चा हम लोग यहाँ तक खत्म कर चुके थे। तो होप आप लोगों को सब कुछ समझ में आ गया होगा जो भी हम लोग आज पढ़े हैं, ठीक है, सारा कुछ आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा बच्चा। और हम लोग क्या क्या पढ़े बच्चा, एक बार अगर ओवरव्यू करना है तो हम लोग सबसे पहले न्यूट्रिशन पढ़ने गए थे। न्यूट्रिशन में मैंने आपको बताया कि ऑटोट्रॉफिक क्या होता है, हेटरोट्रॉफिक क्या होता है। देन बच्चा हम लोग फिर पढ़ने गए थे मोड ऑफ न्यूट्रिशन कि कैसे कैसे carbohydrates, fats, vitamin, mineral, protein breakdown होता है और क्या ब्रेकडाउन नहीं होता है, कैसे कैसे कौन सा एंजाइम उसको ब्रेकडाउन करता है। देन डाइजेशन का प्रोसेस पढ़ने गए कि माउथ से खाते हैं, then food pipe, then small intestine, then large intestine, किस किस तरीके से कैसे खाना जा रहा है बच्चा, सारा कुछ हम लोग पढ़ गए यहाँ पे। और अब हम लोग का जो फर्स्ट पार्ट है आज यहीं पे कंप्लीट होता है बच्चा। नेक्स्ट पार्ट में हम लोग अब पढ़ेंगे आगे एमीबा के बारे में, ठीक है। तो एमीबा कैसे डाइजेशन करता है। नेक्स्ट पार्ट में हम लोग बच्चा पढ़ेंगे अमीबा के बारे में कि अमीबा कैसे डाइजेस्ट करता है एंड रेस्पिरेशन पढ़ेंगे। तो पार्ट फर्स्ट आज लाइफ प्रोसेस का यहीं पे कंप्लीट हो गया होगा। होप आप लोगों ने ये एंजॉय करा होगा सेशन मेरे साथ। अगर वीडियो आपको अच्छा लगता हो तो प्लीज़ मेरे लिए आप इतना कर लीजिए कि चैनल को बच्चा सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, ताकि जो मैं ये मैं मेहनत आप लोग के लिए कर रहा हूँ ये आप लोग के बोर्ड के एग्जामिनेशन में ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे के लिए बेनिफिशियल हो पाए और कहीं ना कहीं मेरे लिए भी बेनिफिशियल हो पाए बच्चा, क्योंकि मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ आप लोगों के लिए। तो आप लोगों का प्यार तो बिल्कुल भी मैं आप लोग का प्यार तो बिल्कुल मैं एक्सपेक्ट कर सकता हूं आप लोगों से। तो प्लीज़ अपना प्यार बरसाइए मेरे ऊपर, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो बाय बाय बच्चा, टेक केयर, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, see you.